मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 17 मई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है बैसाख का, तिथि शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र है स्वाति, योग है व्यतिपात और करण है तैतिल। अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो नरसिंह जयंती की तिथि आज मनाई जा रही है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कानूनी मामलों में कुछ कठिनाई की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। तो जिस तरीके कुछ भी अगर आपके कोर्ट कचहरी के मामले चल रहे हों उनमें ध्यान रखिए और किसी भी तरीके का डिस्प्यूट, वाद विवाद आप ना बढ़ाइए। गरीब व्यक्ति को काले वस्त्र का दान करें और भगवान भैरव की पूजा आराधना आपके लिए बहुत लाभकारी होगी। ओम भैरवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। क्रोध करने से आप बचें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यस्थल पर लाभ और सहयोग बढ़ेगा। रात्रिकाल में बड़े बुजुर्गों की सेवा करें। भगवान राम की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी होगी, तो राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करें और दूसरों के साथ वाद विवाद करने से आप बचें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रणय संबंधों के सुखद क्षण का आप आनंद ले पाएंगे। परिवार में शुभता की स्थिति बनी रहेगी, प्रेम का वातावरण बना रहेगा। कार्यक्षेत्र में जो तनाव और वाद विवाद चल रहा था उससे आपको मुक्ति मिलेगी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमान चालीसा और सुंदरकांड का पाठ करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज परिवार में कुछ कलह क्लेश की स्थिति आ जाए, ऐसी स्थिति दिखती है। समाज में आपको कुछ अपयश का सामना करना पड़े, कुछ बदनामी मिले, कुछ लांछन वगैरह आरोप प्रत्यारोप लगे, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है। तो आज आपको थोड़ा सा सचेत रहना चाहिए और इन सभी परिस्थितियों से बचने के लिए भगवान गणेश की पूजा आराधना करनी चाहिए। गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ करें या गणेश चालीसा का पाठ करके आप घर से निकलें। किसी भी तरीके के वाद विवाद में, बहस में, लड़ाई झगड़े में पड़ने से आप बचिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में सुख शांति का वातावरण स्थापित होगा। कोई वृद्ध व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर के जो परेशानी चल रही थी, माता पिता हो सकते हैं या कोई और भी हो सकता है, उसमें आज आपको लाभ मिलेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। संतान पर, छोटे बच्चों पर क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए बहुत ही करीबी मित्र से आज कुछ वाद विवाद हो जाए, कुछ बहस हो जाए, कुछ कहासुनी, तनाव की स्थिति आ जाए, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है, तो इससे आपको बचना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और जल्दबाजी में कोई महत्वपूर्ण निर्णय आज आप न करें।
तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों को आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में बहुत ही अलर्ट रहना पड़ेगा। आज आपके बॉस की नाराजगी आपको झेलनी पड़ सकती है, तो अपने बॉस को खुश करने का प्रयास करें। लक्ष्मी चालीसा का पाठ करें। मांसाहार आदि के सेवन और प्रयोग से आपको दूर रहना होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार में लाभ के योग तो दिखते हैं, वृद्धि के योग जरूर बन रहे हैं, लेकिन अगर आपने थोड़ी सी भी लापरवाही की तो बड़ा नुकसान भी हो सकता है। तो आज के दिन में अपने कार्यक्षेत्र में आप पूरा पूरा ध्यान रखिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। किसी भी काम को आप, जरूरी काम को कल के लिए मत टालिए, आज का काम आपको आज पूरा करना चाहिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने समय से जो भी वाद विवाद चल रहा था, आज उसमें कहीं ना कहीं कुछ एक समाधान की स्थिति आपको मिलने वाली है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए सुंदरकांड का पाठ करना परिवार के साथ मिल करके आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। बड़ों का अनादर अपमान करने से आपको बचना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज समाज के प्रतिष्ठित और महत्वपूर्ण लोगों के संपर्क में आएंगे, उनसे आपको बहुत अच्छा सामाजिक लाभ और व्यापारिक फायदा मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और हरे रंग के वस्त्रों का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा आज आपको करना चाहिए। काले और भूरे रंग को, को आप अवॉइड करिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए जो आपके स्वास्थ्य में समस्या चल रही थी, स्वास्थ्य बेहतर होता आपके लिए अब दिखाई देता है। धीरे धीरे आप स्वास्थ्य लाभ कर पाएंगे। उसमें सबसे पहला काम आपको ये करना होगा कि आप अपनी रूटीन को, अपनी लाइफस्टाइल को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करिए, उससे आपको फ़ायदा बहुत अच्छा मिलेगा। आपके कार्यक्षेत्र में जो भी रुके हुए काम थे उनको शुरू करने का प्रयास आप करेंगे तो उनमें आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिल सकता है, जिन कामों में आपने पहले से थोड़ी मेहनत कर रखी है। आज के दिनचर्या को शुभ बनाने के लिए भगवान राम की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी होगी। ओम रांग रामाय नमः मंत्र का 108 बार जाप जरूर करिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए वाहन दुर्घटना आदि के योग आपके लिए बनते हैं। जल्दीबाजी में अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो उसमें बड़ा नुकसान होता भी दिखाई देता है। तो इस इस कारण से आज आपको वाहन प्रयोग में और इन, आ, कोई भी इन्वेस्टमेंट में, किसी भी प्रोजेक्ट में पैसा लगाने से पहले आपको बचना चाहिए, रुकना चाहिए, अच्छे समय का इंतजार करना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। पीले रंग के वस्त्रों का प्रयोग करें। काले और नीले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आपको आज दूर रहना होगा। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि समुद्र शास्त्र में क्या वर्णन मिलता है कि कोई व्यक्ति विद्वान होगा या धनवान होगा। किसी व्यक्ति की आंखों से उसके आईज को देख करके आप ये कैसे पता लगाएं, आइए जानते हैं।
नेत्र, आंखें जीवन का दर्जा इनको दिया गया है, लेकिन कभी-कभी नेत्र जीवन का राज भी खोल देते हैं। दरअसल आंखों की भी अपनी एक अलग भाषा होती है, एक अलग जुबान होती है। आंखें मन में छिपे राज जो है ये उजागर कर देती हैं। आंखों में झांक करके ही पता चलता है कि कोई व्यक्ति बहुत खुश है अंदर से या बहुत ज़्यादा कोई दुख है उसके जीवन में। इतना ही नहीं, आंखों से किसी के व्यक्तित्व और भविष्य को भी जाना जा सकता है। अपनी आंखों को आप गौर से देखें, अगर आपकी आंखें बड़ी-बड़ी हैं, इनमें आपको मासूमियत नज़र आती है तो आती है और आंखों के अंतिम सिरे में लालिमा है तो समझ लीजिए कि आप बहुत भाग्यशाली हैं और ये किसी भी व्यक्ति के बारे में ये लक्षण देख करके जाना जा सकता है। भविष्य पुराण के अनुसार इस तरह की आंखें वाले व्यक्ति बड़े ही धनवान होते हैं। जिन व्यक्ति की आंखों में शहद के समान पीलापन लिए हुए होती हैं वे बहुत ही उदार हृदय वाले होते हैं। इनमें ईश्वर के प्रति गहरी आस्था, श्रद्धा और निष्ठा होती है। ऐसे लोग आगे बढ़ कर के ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं। जिनकी आंखें बड़ी होती हैं वो भाग्यवान होते हैं और आंखों का रंग अगर नीला होता है तो वे विद्वान होते हैं। आंखों का रंग गहरा काला होना बहुत ही शुभ माना गया है। जिनकी आंखें भारी और ठहराव वाली नजर आती हैं वह दार्शनिक और कुशल सलाहकार होते हैं। जिन व्यक्तियों की आंखें गोल और चक्र समान घूमने वाली होती हैं उन व्यक्तियों से सावधान रहना चाहिए। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा कि उनकी आंखें जो हैं वो स्थिर नहीं रहती, वो इधर उधर इधर उधर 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 लगातार जो है चलती रहती हैं। तो ऐसे लोग जिनकी आइज़ जो हैं वो सेटल्ड नहीं है, स्थिर नहीं है, वो बहुत चंचल मन के होते हैं और ऐसे लोगों पर विश्वास नहीं किया जा सकता। वो पता नहीं एक साथ आप बैठे आपके साथ हैं और कहाँ कहाँ उनकी नज़र है, क्या क्या उनके दिमाग में और मन में चल रहा है। तो ऐसे व्यक्तियों से इसीलिए शास्त्रों में कहा गया <clears throat> कि सावधान रहना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों में दूसरों की संपत्ति और दूसरों के सामान को हड़पने की प्रवृत्ति होती है, यानी चोरी की एक प्रवृत्ति होती है। जिनकी आंखें निस्तेज और झुकी हुई होती हैं वो आर्थिक रूप से परेशान होते हैं। जिनकी आंखें सूखी हुई होती हैं, सूखी हुई दिखाई दें, <clears throat> उनमें आत्मविश्वास और साहस की बहुत कमी होती है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये बहुत छोटी-छोटी, बहुत ही आवश्यक, बहुत ही काम की जो जानकारियां आपको मेरे YouTube channel से मिलती हैं ये निश्चित ही आपको पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Vaibhava1। नमो नारायण। मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं, टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।